Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों को Sweater design बता रही हूँ और ये बहुत प्यारा डिज़ाइन है, बनाने में उतना ही आसान है। इस डिज़ाइन को आप Gents sweater में, ladies sweater, cardigan, jacket, baby sweater में, कैप में, गर्ल स्वेटर में, मफलर में इसको आप अप्लाई कर सकते हो। फ्रेंड, वीडियो को आप लोग पूरा देखना, स्किप नहीं करना, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना। चलिए बताती हूँ डिज़ाइन कैसे बनेगा और कितने फंदे में इसको बनाना है। देखो हमने बीस फंदा लिया है, एक फंदा इधर रखेंगे, एक फंदा इधर सिलाई के लिए, और बीच में हमारी दो डिज़ाइन बनेगी, तो सात सात फंदे की डिज़ाइन है। अब देखो फर्स्ट वाला फंदा हम पहले स्लिप कर लेंगे, धागा आगे करेंगे और ये चार फंदा फर्स्ट में उल्टा बनाएंगे। बॉर्डर के बाद आपको पहले ऐसे बनाना है, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदा हम सीधा बनाएंगे, एक दो तीन, फिर से चार फंदा उल्टा, एक दो तीन, फिर से चार फंदा, सॉरी चार फंदा उल्टा करना है, तीन फंदा सीधा, धागा आगे, चार फंदा उल्टा, लास्ट में एक फंदा सीधा। उल्टे तरफ से इसमें हम पूरा फंदा उल्टा उल्टा बनाएंगे। जो उल्टा फंदा है उसको भी और जो सीधा है उसको भी, दोनों को हम उल्टा उल्टा बनाएंगे। अब देखो यहाँ कैसे बनाना है। फिर से पहले ये चार फंदा फिर से उल्टा बनाएंगे। अब देखो ये तीन फंदा सीधा है ना, तो इसे हमने देखो फर्स्ट वाले फंदे में एक दो छोड़ेंगे, तीसरे फंदे से एक्स्ट्रा फंदा उठाएंगे, एक हो गया, फिर से एक फंदा बनाएंगे, फिर दूसरा लेंगे, फिर एक फंदा बनाएंगे, फिर तीसरा फंदा लेंगे यहीं से। तो ऐसे हमें तीन फंदा उठाना है, फिर ये तीसरा बना लेंगे, चार फंदा पहले उल्टा बना लेंगे, धागा पीछे, फिर से ये तीन फंदा है ना, तो फर्स्ट वाले फंदे में हमें एक्स्ट्रा फंदा उठाना है, एक दो, ये तीसरे से उठाएंगे नीचे से, एक फंदा उठाया, फिर एक फंदा, फिर दूसरा लेंगे वापस उसी जगह से, फिर ये दूसरा फंदा बनाया, फिर तीसरा लेंगे यहाँ से, तो फिर से ये तीसरा फंदा बनाएंगे। अब धागा आगे करके चार फंदा उल्टा, लास्ट में एक फंदा सीधा। अब उल्टा साइड से देखो इसको कैसे बनाना है। फर्स्ट वाला फंदा स्लिप कर लेंगे, धागा पीछे। अब जो उल्टा फंदा है ना उसको इधर से सीधा बनाना है। फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे। जो फंदा हमने उठाया हुआ है उसको हमें स्लिप करना है। फिर दूसरा बनाएंगे, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीसरा बनाएंगे। तो तीन फंदा इसमें हमने उठाया, तीनों फंदे को हमें उल्टा साइड से स्लिप करना है और जो फंदा हमारा सीधा था सीधे से उसको उल्टा बनाना है उल्टे तरफ से। धागा पीछे करेंगे, ये चार फंदा सीधा बनाएंगे। धागा आगे, फिर से देखो एक फंदा, फिर जो फंदा हमने उठाया हुआ है इसको स्लिप कर लेंगे, फिर से ये एक फंदा बनाएंगे, फिर इसको स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा बनाएंगे, फिर इसको स्लिप करेंगे। अब ये चार फंदा सी, लास्ट में एक फंदा उल्टा। अब देखो इसको सीधा साइड से कैसे बनाना है। फर्स्ट वाला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। अब इसके बाद ये सीधा बनाएंगे। अब इस लाइन में हमें इसको सीधा बनाना है, सीधे तरफ से सीधा, उल्टा साइड से उल्टा। ये दो सिलाई में ऐसे बनाना है इसको। अब देखो चार फंदे सीधा हो गया। अब ये फंदे जो हमने उठाया हुआ है ना, इसको हम पहले सीधा करेंगे। एक फंदा ये, एक फंदा ये, ये दो का एक करेंगे पीछे की साइड से। फिर से दूसरा वाला भी ऐसे ही करेंगे सीधा करके, दो का एक करेंगे इसको। फिर ये तीसरा वाला भी इसी तरीके से बनाएंगे, फंदे को सीधा करेंगे। तो ये देखो तीन फंदा हो गया। अब ये चार फंदा सीधा। अब इस लाइन में सीधा सीधा बनाना है। फिर से ये वाला फंदा सीधा करके दो का एक करेंगे, फिर सीधा करेंगे इसको, फिर दो का एक करेंगे, फिर इसको भी सीधा करेंगे, फिर दो का एक करेंगे। वैसे अब ये सीधा सीधा बना लेंगे। अब उल्टे तरफ से पूरा फंदा उल्टा उल्टा बनाएंगे। अब ये दो सिलाई आपको सीधे तरफ से सीधा, उल्टा साइड से उल्टा ऐसे बनाना है।
अब देखो ये एक डिज़ाइन हमारी कंप्लीट हो गई। अब फिर से आपको सीधे साइड से जैसे हमने यहाँ स्टार्ट किया था, चार फंदा उल्टा, तीन फंदा सीधा, चार फंदा उल्टा, तीन फंदा सीधा, तो फिर सेम उल्टे साइड से ऐसे ही बनेगा। फिर जब हम सीधा साइड आएंगे ना, तो जैसे यहाँ उठाया फर्स्ट वाले फंदे में एक्स्ट्रा फंदा, ऐसे आपको उठाना है। तो ऐसे ही आपकी डिज़ाइन बनती जाएगी, हमने बना के रखा हुआ है। देखो हमने तीन डिज़ाइन बनाया हुआ है जैसे मैंने आपको बताया। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।